सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको मिलते रहे हमारे नोटिफिक्शन सबसे पहले कि आई कि अब करें कि नाइक पास में एक वीडियो बनाए था और की परिंटी फॉर निया पास में जोई कोई फोर ञैडियो ने कि बाई किल आए अपके लिए अब की वस्तां कि अ रसी थे एन रचल्पाइस का कि अब लुट्पि धूर्य में को तो आटी तो आटी वह ट। जिसको तोड़ा ओर जादा हायर केटेकरिम शिया था उसके पसको पॉपशन नहीं था अब दुस्तो ऐसा है कि KTM ने सेकेंड बाइक उसको पर काम करना स्टार्ट कर दिया है और मेन डिजान ही है कि RC390 जो है काफी पावर्फूल भाइक थी सबको जचाता लेकिन अफ्टर ओल वो जो एक सिंगल सिंटर बाइक थी लेकिन आप दुस्तों जो ड्यूक और जो आर्स आने वाली 490 में वह दुस्तों जो है कि तो यह मेन हालेट रहेगा इस बाइक का पर एक चुली यह मेन मोटिफ भी को सिंटर इंजिन आ जाए तो इसका पर्फूमांस जो पावर स्प्रेसिफिक्शन है जो राइडिंग क्वालेटी है जो आपको एक फ्रील मिलना वाला है वो एक दम इन एक स्टेवल पहो जाए तो ऐसे कोई चेंजेस है नहीं सिर्फ एक मेन आपको बाता है कि डिजैंग का चेंज रहेगा विकोज दूक के सीडिज रहने वाला है वो उसके पर जो है लोक सब्सक्राइब पर डिबेंड रहेगा आर्सी का जो आर्सी सीर्स पाने वाला है तो वही चीज़ है बाकि लोक अगर जो है आपको थोड़ा वह चेंज मिलेगा लेकिन जो स्पेसिफिकेशन है वो आपको सेम रहेगी ऐस ऑफ के टीम आर्सी 490 तो एक बार में आपको बाता दूंगा दूस्तों स्टार्ट करेंगे विद प्राइस की प्राइस के रहने वाला है दूस्तों एज़ एस आपको में आगे बताऊंगा तो स्टार्ट करेंगे विद इंजिन तो अगर इंजिन के बात कर लो तो इस वाइक अंदर आपको जो है 490 cc पेरले ट्विन लिकवर्ट इंजिन मिलने वाला है जो कि बाट ओविस फिल इंजेक्टर रहने वाला है पावर के बात करू तो एस काफे अच्छा रही गई तो अब बात करूब द जो बरेकिंग के बार में तो बट अभिस है कि डिवल जाय्नीव आ को मिल नहीं है लेकिन अगर बात कर लो डिस ब्रेक की तो आपको फ्रंट का जो डिस प्रेक है वो मिलेगा अपको ने रहे बीड तो फिस निया भिकॉस को तो कशन्फर्म निए को के टिम में दोस्तों ऑफिशल को स्प्रस्फेक्शन जो रिवेल नहीं किये तो वह एक तिदा लेकिन डिक्स साइज जो काफे अच्छा मिलना वला है और सिंगल डिस्पर्क मिलेगा दोस्तों ऐसा ही कि आपको ड्यूल यह मिल आए याने कि ड्यूल घ वैसलिए फोक्स रियर में मिल जाएगा आपको ड्यूप कमोनो शॉब जो कि दोस्तों बहुत ऑविस विकॉस के टिम हर एक बाइक में चुरे है अपर अपने ड्यूप के जो फोक्स हो यूज करती है अब दूस्तों जबाइक का जो सबसे हालेट फीचर आता है वह है जो कि इंट्रेस्टिंग टॉपिक है वह है एंस्ट्रूंट क्लस्टर का विकॉस तो आपको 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 आपका जो ड्यूप 380 वाला है टीफ्ट डिस्प्ले वह ही मिलने वाला है अब के टिम आरसे भी जो है 490 उसकंदर पर वही मिलेगा तो डिस्प्ले में आपकोई खास च 390 में वह अप्शन नहीं है लेकिन 490 में आपको मिलने वाला है तो यह में डिफ्रेंस आएगा कि जो के टीम आरसे 490 वाय करना साथ है उनको जो है टीफ्टी डिस्प्ले मिल देगा एक अच्छी बात है तो यह थे दोस्तो कुछ में हैलेट के बारे में बाकी दोस्तो जब बाइक लॉंच होगी तभी इसके जो है कनफर्म स्पेसिफिक्शन मालूम पढ़ेंगे अब दोस्तो अगर बात करें लॉंच डेट की सब्सक्राइब करना शुरू किया लेकिन ओफिशली के टीम ने ना हे कोई लॉंच डेट रिवल किया ना हे कोई स्पेसिफिक्शन प्रूबने हुई तो इसका डेट जो लॉंच डेट थोड़ा बहुत डिल होने वाल है विकोज सबी चीज़े लॉंच डेट पर डिपेंड करती है विकोज मैंद्वक्शरिंग है ट्रांस्पोर्ट यह सब चीज़े जो इसके पर डिपेंड होता है तो बाकी दोस्तों पॉ मैलज के अगर बात कर लो तो आपको इस बात कर लो तो आपको सब्सक्राइब करने वाला है वो थोड़ा बहुत कमें मिलेगा बिकोस फॉर्ट इसका इंजिन है तो इस बाकी दोस्तों जो रियल मैलेज है जो आपको तेस्ट होने के बाद ही मालूं पड़ेगा जो जो संब्सक्राइब करते हो जो कि काफी अच्छा है कोई दिक्कत नहीं है तो दुस्तों अभी कंक्लूड करते हुए यह बताओं को कि बाइक का स्पेसेफिक्शन काफी अच्छा है और आफ्टर आल दुस्तों यह वैल्यू फॉर्मनी बाइक लगती भी अगर एक 3,500,000 के प् वहां पे फिर रिप्लाइ करना थोड़ा बहुत पॉसिबल नहीं होता है तो आर मुझे भी अच्छा लगता है तो आप जो इंस्टाग्राम पे पूछ लेकर वहां पे आपको 100% रिप्लाइ कर दूंगा इंस्टाग्राम की जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल देगी और वीडियो कर अच्छा लगो कोई भी रिजन के लिए तो लाइक ज़रू कर देना मुझे लों को कल अपको मारे नए वीडियो के साथ में तब तक लिए वाई बाई टिक क्यों